बलवाड़ी के पूर्व भाजपा मंडल अध्यक्ष मनोज ठाकरे हत्याकांड के सात आरोपियों को उम्रकैद की सजा सुनाई गई है तथा तीन आरोपियों को बरी किया गया। ये फैसला द्वितीय सत्र व जिला न्यायाधीश रुपेश नाइक द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सुनाया गया। कांग्रेस सरकार के दौरान Madhya Pradesh की राजनीति को हिला देने वाले सेंधवा विधानसभा के बलवाड़ी निवासी भाजपा नेता व पूर्व मंडल अध्यक्ष मनोज ठाकरे हत्याकांड में न्यायालय ने बड़ा फैसला सुनाते हुए इस हत्याकांड में शामिल 10 में से सात आरोपियों को आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। वहीं तीन आरोपी बरी हो गए। आपको बता दें कि 20 जनवरी 2019 की सुबह भाजपा मंडल अध्यक्ष मनोज ठाकरे की मॉर्निंग वॉक पर जाते समय घर से एक किलोमीटर दूर सर पर पत्थर मारकर बलवाड़ी सेंधवा रोड पर हत्या कर दी गई थी। मनोज ठाकरे की हत्या के बाद जिले सहित प्रदेश की राजनीति बवाल मच गया था। मनोज ठाकरे हत्याकांड के मुख्य आरोपी में शामिल भाजपा नेता और धवली क्षेत्र के कद्दावर नेता ताराचंद राठौर और उनके पुत्र दिग्विजय राठौर सहित अन्य पांच आरोपियों को आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई है। सेंधवा से मोहम्मद अनीस शेख की रिपोर्ट।